अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन। यहाँ पे मेरा Milad un Nabi vlog दिखा रही हूँ। मैं सुबह के टाइम पे गेहूँ का पूरी बना दी हूँ। तो Milad un Nabi ईद तो है तो उसमें कुछ स्वीट तो बनता है, तो मैं Kheer Puri बनाने वाली हूँ। तो सुबह के टाइम में मैं बच्चों के लिए पूरी बना रही हूँ, क्योंकि मैं ना उस दिन एक दिन का रोज़ा रखी थी Milad un Nabi का, तो इसलिए मैं बच्चों के लिए क्विकली पूरी बना रही हूँ। फिर इसके बाद मैं ना व्लॉग स्टार्ट करी हूँ दोपहर का, ज़ोहर का नमाज़ के बाद में मैं व्लॉग करती हूँ। तो यहाँ पे मेरा ज़ोहर का टाइम हो गया है, तो यहाँ पे मैं ज़ोहर का नमाज़ पढ़ी हूँ और नमाज़ के बाद कुरान पढ़ी हूँ थोड़ा थोड़ा सा। तो Milad un Nabi है तो हमारे नबी का पैदाइश का दिन होना है इसे, तो थोड़ा सा मैं यूट्यूब में सर्च भी करती हूँ Milad un Nabi के बारे में। नमाज़ के पहले ही मशीन में कपड़े डाल के रखी हूँ, तो फिर वो सारे कपड़े निकाल के मैं बाहर सुखाने वाली हूँ। तो सब कपड़े सुखाती हूँ बाहर, क्योंकि नमाज़ पढ़ते से वक्त खाली क्यों रहना बोल के मैं कपड़े डाल के रखी हूँ। फिर यहाँ पे कपड़े भी सुखा रही हूँ, क्योंकि ज़ोहर का टाइम तक तो अक्सर मैं सुबह के टाइम में ही कपड़े पूरे सुखा देती हूँ। फिर लेकिन उस दिन ना Milad un Nabi तो घर में थोड़ा सा काम रहता है, घर का क्लीनिंग सब कुछ रहता है, तो इसलिए थोड़ा सा देरी हो गया है। तो मैं ज़ोहर के नमाज़ के बाद और यहाँ पे कपड़े सुखा रही हूँ। फिर तब तक मेरी धूप भी चले गई है, चलो कोई बात नहीं। फिर इसके बाद मैं ना स्वीट यहाँ पे मैं स्टार्ट कर रही हूँ खीर बनाने के लिए। तो मैं खीर के लिए ना क्या प्रिपेयर कर रही हूँ ना, पहले ही वन आवर पहले ही चने की दाल और गेहूं का रवा रहता, गेहूं का रवे को मैं एक वन आवर पहले ही भिगा के रखी हूँ। तो अब सब कुछ मैं कुकर में डाल के अब पूरा नरम पका लेती हूँ थ्री टू फोर विजिल्स आने तक, क्योंकि ऑलरेडी मैं वन आवर पहले ही भिगा के रही हूँ ना, तो इसलिए जल्दी से जल्दी पक जाता है दाल। तो इसलिए मैं यहाँ पे कुकर चढ़ा के रखी हूँ। यहाँ पे मैं आज एक अलग तरह का खीर बनाने वाली हूँ। और फिर इसके लिए मैं क्या कर रही हूँ ना, कुकर का दूसरा तरफ चढ़ाई हूँ। फिर इस इस पे ऊपर एक पैन रखी हूँ, फिर इसमें ढेर सारा घी डाल के रखी हूँ। घी में ना मैं हाफ कप सूजी रवा भी भून के रखती हूँ, ताकि मैं सूजी, घी और चने की चने दाल की खीर बना रही हूँ। तो आप लोग एक बार मस्त ट्राई करिए, बहुत अच्छा लगता है। ये आप हम डेजर्ट में भी खा सकते हैं। तो यहाँ पे ना सूजी रवा का रॉ स्मेल पूरा गए तक ना हम अच्छा से घी में भून लेंगे।
इसमें हम जो जो ड्राई फ्रूट्स डालते हैं ना, वो सब ड्राई फ्रूट्स को एक के बाद एक अच्छा से भुन के रखेंगे। तो मैं ना एक दिन पहले ही पूरे भुन के रख ली थी ड्राई फ्रूट्स को। तो काजू, बादाम और थोड़े सीड्स है मेरे पास, वो सब मैं मैंने घी में तल के रखी हूँ एक दिन पहले ही, ताकि जल्दी काम हो जाए बोल के। फिर इसके बाद क्या करी हूँ ना, ये सब फ्राई हो चुका है तो मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ। फिर इसी बाउल में मैं दूध ऐड कर ले को दूध एक उबल आने तक रख देती हूँ। तो ये गैप में हम क्या करते ना, इलायची इलायची को अच्छा से नरम पीस के डालूँगी। मैं इलायची ना किसमें भी डालूँगी तो मैं जब का जब भी नरम करके डालती हूँ, मैं पहले ही कूट के नहीं रख लेती हूँ। और उसके बाद थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स को भी क्रश करी हूँ ताकि अच्छा लगता है दिखने में बोल के। तो सब इंग्रेडिएंट्स को मैं डाल रही हूँ। और शुगर मैं हाफ कप सूजी रवा ली थी ना, तो उससे दो कप मैं शुगर ले रही हूँ। आप चाहिए तो गुड़ भी ऐड कर सकते हैं, मगर गुड़ को ना हम खीर बनाना पूरा होने के बाद गुड़। फिर यहाँ पे मेरे पास थोड़ा सा सैफरॉन है, मैं सैफरॉन के एक बाउल में डाली थी और गर्म हुआ था ना दूध, वही दूध डालकर थोड़ा थोड़ी देर के लिए रखूँगी, क्योंकि हम स्वीट में आ, कुछ अलग जैसा कलर नहीं ऐड कर लेना है, तो यही अपना खुद कलर आता है। फिर इसके बाद हमने जो दाल उबाले थे ना, वो दाल को भी निकालेंगे, थोड़ा सा स्मैश करके फिर इसमें दूध में दाल डालेंगे। बस हमारा स्वीट खीर रेडी हो गया है। फिर इसके बाद मैं क्या करती हूँ ना, वही कुकर में थोड़ा सा धो के उसमें थोड़ा सा चिकन आलू डाली हूँ और उसके साथ थोड़ा सा पानी और नमक डाल के उबाली हूँ। तो यहाँ पे मैं chicken cheese white sauce kebab बनाती हूँ। तो इस स्टॉक को भी ना मैं यूज़ करती हूँ वाइट सॉस बनाने के लिए। तो इसको ना मैं अब अच्छा से श्रेडेड करके लेती हूँ, क्योंकि बोन तो अलग करना पड़ता है इसमें कबाब्स में। फिर यहाँ पे मैं अलग पूरा कर दी हूँ। बोन है ना, बोन्स को भी मैं नेक्स्ट डे यूज़ करती हूँ। जैसे रसम बनाते हैं हम, पेपर रसम और दाल चावल बनाते हैं, उसमें मैं यूज़ करती हूँ। फिर इसके बाद मैं क्या कर रही हूँ ना, थोड़ा सा बटर डाल के रखी हूँ। आप चाहिए तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो बटर में थोड़ा सा मैदा डाल के थोड़ी देर के लिए फ्राई करना, उसका रॉ स्मेल गए तक फ्राई करना। फिर इसमें हम जो स्टॉक बचा हुआ था ना चिकन का, वो स्टॉक पूरा इसमें डाल डालेंगे और थोड़ा सा मिल्क भी ऐड कर देंगे। फिर इसमें हम जो श्रेडेड करके रखे थे ना, वो चिकन को भी ऐड कर देंगे यहाँ पे। हम इसके बाद हम जो श्रेडेड करके रखे थे ना पटाटो, उसको भी ऐड करके तो सब हम मिक्स कर लेंगे, एक ही मिक्स दे देंगे इसको। फिर इसके बाद हम जो जो मसाले ऐड करना है वो भी ऐड करेंगे। इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर और फिर थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर भी डाली हूँ। और आप चाहिए तो कुछ गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं ना बच्चों के लिए भी सोचकर मैं इस तरह से थोड़ा सा लाइट ले रही हूँ मिर्ची।
फिर इसके बाद मैं ऐड कर दूँगी ना जो मेन वाला इंग्रेडिएंट है चीज़। चीज़ को भी हम ऐड करते हैं इसमें। चीज़ ऐड करने के बाद दो तीन मिनट के बाद में हम स्टोव ऑफ कर देंगे। फिर इसमें सब आटे को, ये मिक्सचर को पूरा एक प्लेट में ले लेंगे और हम घी तेल लगा कर ना इस तरह से कबाब बना लेंगे। मैं असर के नमाज़ के बाद इसे रखी हूँ। फिर नमाज़ के बाद मैं फ्रीज़र से बाहर निकाल के हम जो डोसा डालते हैं ना वही बैटर में मैं थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ। अगर आप चाहिए तो घी ऐड कर सकते, बटर भी ऐड कर सकते हैं। बस मैं यहाँ पे तेल ऐड कर रही हूँ और ये सब भून लेंगे। शैलो फ्राई करती हूँ मैं, आप चाहिए तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन डीप फ्राई करो तो ना वो बाइंडिंग थोड़ा टूट जाता है। तो यहाँ पे मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ। फिर तब तक मेरा मगरिब का टाइम भी हो चुका है, तो मैंने मेरे नमाज़ के लिए, मेरी इफ्तार के लिए मैं रेडी कर रही हूँ सब खीर और Chiken cheese kebeb और थोड़े से फ्रूट्स भी ले रही हूँ। तो इस तरह से मेरा Milad un Nabi का व्लॉग एंड कर रही हूँ। फिर नेक्स्ट डे हुआ था कि Zara स्कूल जाकर आए थे। यहाँ पे Zara को और हम सबको एक सरप्राइज़ मिला था, बड़ा सरप्राइज़। वो क्या है ना, मेरे हस्बैंड और आईटी एम्प्लॉय है, उन्होंने बाहर रहते थे। तो मेरे हस्बैंड एट मंथ्स के बाद आए थे। तो हमने Zara के साथ मजाक कर रहे कि पापा अभी अभी नहीं आने वाले हैं, तो पापा आएंगे नेक्स्ट ईयर बोल के बोल रहे थे। तो इतना रो रही, इतना रो रही। फिर इसके बाद हम ना इसको सरप्राइज़ दिखाए थे। माशाल्लाह। डॉटर्स को फादर्स का लव कभी भी एंड नहीं होता है ना। तो इसके बाद मेरे हस्बैंड आने के बाद Ishaq का रिएक्शन मैं नेक्स्ट व्लॉग में दिखाऊंगी। और मेरे हस्बैंड आए तो हम ना बहुत, फिर यहाँ पे ना Zara Ishaq बहुत सारा फ़न करे थे। इनके पापा आए थे, बहुत खुश हो गए। तो I hope हम लोग बाहर रेस्टोरेंट में भी गए थे। तो I hope इस व्लॉग थोड़ा तो भी अच्छा लगा तो, तो प्लीज़ मेरी चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करो। और मेरे हस्बैंड बहुत सारे सरप्राइजेस लाए थे, तो सभी मैं नेक्स्ट व्लॉग में इंक्लूड कर दूँगी। तो इस व्लॉग थोड़ा तो भी अच्छा लगा तो, तो please like share and subscribe. हम मिलेंगे नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।